हाय गाइस, बेटा अपन आज जो चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं फैक्टराइजेशन, बेटा एट्थ का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। और बेटा सिर्फ एट्थ में नहीं, आपको नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ आगे बहुत टाइम तक काम में आने वाला है। वैसे चैप्टर बहुत आसान है अगर आप लोगों ने एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आइडेंटिटीज के आइडेंटिटीज अच्छे से किए थे तो। वैसे आज मुझे आइडेंटिटीज की जरूरत पड़ने नहीं वाली है, बट मुझे आगे पड़ेगी। तो अगर मान लो आपने आइडेंटिटीज चैप्टर अच्छे से नहीं किया है तो बेटा ये करने के पहले प्लीज़ वो कर लीजिए अच्छे से, नहीं तो आपको आगे इशू आएगा। और अगर वो अच्छे से किया है तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, जितना मैं आपको करा रहा हूँ, जैसा आपको करा रहा हूँ, जो आपको होमवर्क मिल रहा है वो प्लीज़ आप अच्छे से कर लीजिएगा, आपकी अच्छी खासी बेटा प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है, चलिए बेटा आज अपन लोग पहले फैक्टराइजेशन क्या होता है वो समझते हैं। बेटा फैक्टराइजेशन का मतलब होता है फैक्टर्स में बनाना या फैक्टर्स बनाना बोलना चाहिए, फैक्टर्स में बनाने की जगह पे फैक्टर्स बनाना। अब देखो फॉर एग्जांपल मैंने कोई रैंडम नंबर ले लिया, मान लीजिए थर्टी। बेटा याद है अपन लोगों ने बचपन में से फैक्टर्स निकाले थे, क्या क्या होता है सर? वन भी था फैक्टर, टू भी था, थ्री से भी डिविजिबल था, फोर नहीं था, फाइव था सर, सिक्स था। तो सिक्स कैसे बेटा? प्राइम फैक्टर्स नहीं, मैं सिर्फ फैक्टर्स बता रहा हूँ, ठीक है। सेवन नहीं, एट नहीं, नाइन नहीं, टेन था सर, फिर इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन नहीं, फिफ्टीन एक हो जाता था सर, ठीक है। फिर डायरेक्टली अपन देखते हो थर्टी, इतने सारे अलग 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 फैक्टर्स थे। बट अगर मुझे इसे प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स में दिखाना था तो प्रोडक्ट ऑफ मुझे प्राइम फैक्टर्स से दिखाता था, तो ये क्या होता था? तो two into three into five ये हो जाता बेटा मेरा, ये मैं प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर्स होता था। भाई देखो ये अपन शायद सिक्स स्टैंडर्ड में देखा था, सेवेंथ में अपन लोगों ने देखा था फिफ्टीन एक्स वाई, इन टाइप के प्राइम फैक्टर्स का, इनका फैक्टर्स है। देखो फिफ्टीन को तो मैं क्या लिख सकता था सर? थ्री इंटू फाइव, बट ये एक्स वाई का मतलब क्या होता है? एक्स इंटू वाई, तो देखिए ये हो जाएगा एक्स इंटू वाई, ये आ जाता था। अब देखिए अगर ये चीज़ मैंने दे दिया आपको, मान लीजिए fourteen x square y cube मान लो, तो बेटा इसका क्या आ जाएगा? फोर्टीन का सर सिंपल है, two into seven. Sir x square को कैसे लिखूंगा? कुछ नहीं बेटा, एक्स स्क्वायर को आप एक्स इंटू एक्स लिख दीजिएगा, ठीक है, और वाई क्यूब को y into y into y, ऐसा समझा। अब बेटा एक अच्छा वाला देखिए भाई आप लोग, बेटा मान लीजिए मेरा है आ, कुछ six x into x plus two. अब देखिए सिक्स का तो फैक्टराइजेशन क्या कर सकता हूँ, टू इंटू थ्री, ठीक है, यहाँ तक है। अब मुझे ये बचवे का करना है, सर ये एक्स का तो कुछ है ही नहीं तो उसको तो एक्स ही लिखा। अब ये एक्स प्लस टू का क्या बेटा, ये पूरा का पूरा एक फैक्टर जैसा रहेगा, तो आप इसको तो x plus two ऐसा बोलोगे, तो x plus two, ये x अलग ये टू अलग ऐसा नहीं, x plus two पूरा का पूरा बेटा मेरा एक फैक्टर बन रहा है, नहीं ये पूरा का पूरा एक मेरा फैक्टर हो रहा है, ठीक है। वैसे ही इसमें थोड़ा सा और बेटर क्वेश्चन आपको बताता हूँ मैं। मान लीजिए ये है मेरा fourteen x square x plus three into x minus one. अब बेटा इसका क्या क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट्स में लिखना है तो फोर्टीन को तो लिख दूंगा सर टू इंटू सेवन, तो एक्स स्क्वायर को क्या लिख दूंगा एक्स इंटू एक्स, तो ये x plus three into x minus one, sir वो पूरा पूरा ऐसा ही रह जाएगा, समझाइए। और एक सिक्स्थ वाला भी देख लीजिएगा आप लोग। मान लीजिए कुछ है टेन एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, मान लीजिए देखो टेन तो पहले क्या होने वाला है बेटा अपने को पता है टू इंटू फाइव, तब एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर। देखो जब ये एक्स स्क्वायर था तो मैंने एक्स इंटू एक्स लिखा था, तो बेटा वैसे ही एक्स प्लस टू के होल स्क्वायर को क्या लिखूंगा मैं, x plus two into x plus two, समझा। तो गाइस मेरा सजेशन पहले ये रहेगा कि ये थोड़े बहुत आप फैक्टराइजेशन के एग्जाम्पल्स एक बार लिख लीजिए, सो that आपको एक बेसिक आइडिया हो हम लोग फैक्टर्स कैसे इनके लिख रहे हैं बेटा। चलिए अब ये हो गया आप लोगों का। अब बेटा ये देखिए अपन लोग ना ये सब के तो फैक्टर्स निकाल पा रहे थे, अपन वैसे ही बहुत फुद्दू से, बट इन इतने फुद्दू के लिए थोड़े बेटर के निकालने वाले। फॉर एग्जाम्पल अपन लोग देखने वाले कैसा टू एक्स प्लस फोर को फैक्टर फॉर्मेट में कैसे कन्वर्ट करना, three x plus three y को कैसे कन्वर्ट करना, या x square plus five x को कैसे करना, या एक्स स्क्वायर माइनस फोर को कैसे करना, या x square plus five x plus six को कैसे करना। ये ऐसे अलग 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 का देखेंगे। अब यहाँ पे इतना सिंपली ऐसा नहीं, इसको ऐसे नहीं लिख सकता देखो कि टू इंटू एक्स एक फैक्टर हो गया और टू इंटू टू एक फैक्टर हो गया, नहीं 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 नहीं, ये ऐसे नहीं लिख सकता, ये फैक्टर नहीं हुआ है बेटा। फैक्टर क्या होता है, कोई पूरी की पूरी चीज़ मल्टीप्लाइड बाय कोई पूरी की पूरी चीज़, ठीक है ना। ये बीच में प्लस आ गया तभी फैक्टर्स जैसे नहीं बचे, ठीक है। तब ये सब चीज़ें हम लोग सीखने वाले हैं। अब बेटा अलग अलग मेथड्स होते हैं फैक्टर्स बनाने के, ठीक है ना। तो अपन लोग देखो अपन मेथड्स टू फॉर्म फैक्टर्स कर रहे हैं, ठीक है। उसमें मैं पहले मेथड नंबर वन सिखा रहा हूँ आप लोगों को आज। वो कौन सा है बेटा मेरा, बाय टेकिंग आउट कॉमन। तो इसका मतलब क्या हुआ, अब टेंशन मत लो, ये नाम वाम भी याद नहीं रखना पड़ता है, वो तो मैं आगे आप लोगों को कई बार रेफर करूंगा, अरे कॉमन निकालने वाला फैक्टर है ये, तो उसके लिए आपका आसान हो जाएगा। देखो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। एक एग्जाम्पल देखो टू एक्स प्लस फोर, अब इसमें कैसे करते हैं बता दो आपको। देखिए टू एक्स का पहले मैंने फैक्टर निकाला, कैसे फैक्टर्स के फॉर्मेट में जाएगा, ये टू इंटू एक्स आ जाएगा, ठीक है। ये प्लस को ऐसे लिख दिया मैंने, फोर, फोर का क्या हो जाएगा फैक्टर्स, सर टू इंटू टू, चलो ठीक है सर। अब क्या, बेटा देखो अब यहाँ पे कॉमन क्या है, देखो अपने फर्स्ट चैप्टर में ऐसा कॉमन निकालना सीखा था ना, हाँ रैशनल नंबर वाले में, वैसे यहाँ पे कॉमन क्या है सर, एक ये यहाँ पे और यहाँ पे सिर्फ टू कॉमन दिख रहा है, तो ठीक है ये टू कॉमन निकाल लो। अब क्या सर, अब जो बची हुई चीज़ है उनको एक ब्रैकेट में डाल दो। तो बची हुई क्या चीज़ होगी सर, एक ये x बच गया यहाँ का और यहाँ का ये टू बच गया और बीच में साइन प्लस बच गया, तो सर क्या हो जाएगा यहाँ ब्रैकेट में x plus two. देखो अपन जो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाते हैं ना, मान लो अगर ये दिया होता, मान लो ये दिया हुआ आपको, तो अब इसको डिस्ट्रीब्यूटिव लगा के टू इंटू एक्स ये, फिर टू इंटू टू ये करते थे, उसी का उल्टा प्रोसेस किया बेटा कॉमन निकालने वाला, ठीक है। तो मेरा आप देखो ये पूरे में से टू कॉमन निकल गया जो मैंने यहाँ लिख दिया, बचा कुचा एक्स प्लस टू दूसरे ब्रैकेट में लिख दिया। समझा ये क्या हुआ है? अगर ये समझ में आ गया है आप लोगों को तो ये एग्जाम्पल वन था ना, अब एग्जाम्पल नंबर टू आप लोग खुद से ट्राई कर लीजिएगा। थ्री एक्स प्लस फिफ्टीन या फिर थ्री एक्स माइनस फिफ्टीन है तो जान पूछे, ठीक है। ये एग्जाम्पल नंबर वन तो आप कर ही लो, एग्जाम्पल नंबर टू एक बार आप लोग पॉज करके खुद से ट्राई कर लो। चलिए देखते हैं इसको कैसे किया था हमने। देखिए सर ये तो हो जाएगा थ्री इंटू एक्स, ये हो जाएगा sir three into five. Sir यहाँ से थ्री कॉमन निकला मेरा, ठीक है, ब्रैकेट में क्या था सर ये एक्स माइनस फाइव, तो मैंने लिख दिया सर वो एक्स माइनस फाइव। तो वैसे फैक्टर्स क्या क्या हो गए, एक तो थ्री फैक्टर हो गया और एक एक्स माइनस फाइव फैक्टर हो गया, ऊपर में टू एक्स फैक्टर हो गया था और ये एक्स प्लस टू दूसरा फैक्टर हो गया था। समझा आपको ये क्या हुआ है? हाँ चलो, अगर आपका आंसर मैच नहीं हुआ था तो पॉज करके एक बार इसको सॉल्व करके देख कर लीजिए आप लोग। चलिए अभी नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं अभी हम लोग। Fifteen x y plus ten y, ठीक है, ये मान लीजिए सर इसको कैसे करेंगे, कुछ नहीं, देखो वापस से ये फिफ्टीन एक्स वाई का मतलब क्या हो गया sir, three into five into x into y, ये फिफ्टीन एक्स वाई हो गया, प्लस टेन वाई का मतलब क्या हो जाएगा, two into five into y. अब मैंने कॉमन निकालने की कोशिश की तो सर फाइव तो कॉमन निकल रहा है, साथ ही साथ में देखो ये y भी कॉमन निकल रहा है, एक से ज़्यादा चीज़ भी कॉमन निकल सकती है। तो देखो ये फाइव वाई कॉमन निकल गया, अब ब्रैकेट में क्या बचेगा सर, देखो ये थ्री और यहाँ का एक्स मिला के कितना हो जाएगा सर वो, तो हो जाएगा थ्री एक्स, तो ये प्लस जो था वो प्लस, और यहाँ पे क्या बचेगा सर, सिर्फ टू ही बच रहा है, तो प्लस टू खत्म। तो बेटा मेरा आंसर कितना हो गया फाइव वाई ब्रैकेट में थ्री एक्स प्लस टू। अगर ये चीज़ समझ गई है आप लोगों को तो एक बार आप लोग मेरे लिए कुछ एक second, eighteen x y z minus कुछ, let me think, एक second, twelve Y square Z square. कुछ अजीब सा दिया बेटा जानबूझ के, ये ट्राई करो, मजा आएगा, ठीक है। चलिए इसको भी थर्ड तो आप सॉल्व कर लीजिए, फोर्थ को भी पॉज करके आप ट्राई कर लीजिए। चलिए देखते हैं। सर ये 18 तो क्या आ जाएगा, two into three into three, ये एक्स वाई जेड हो जाएगा x into Y into Z minus twelve Y square Z square, तो ट्वेल्व होता है two into two into three, Y square हो जाएगा Y into Y, Z square हो जाएगा सर जेड इंटू जेड, ठीक है। अब देखो गाइस, ये टू कॉमन निकला, ये थ्री कॉमन निकला, ये एक वाई कॉमन निकला, ये एक जेड कॉमन निकला। तो देखिए सर टू इंटू थ्री हो गया सिक्स, तो ये सिक्स वाई जेड कॉमन निकला है, सिक्स वाई जेड कॉमन निकला। ब्रैकेट में क्या हो गया सर, यहाँ पे तो थ्री एक्स बचा है मेरा, सॉरी वहाँ पे कितना बचा है, सिर्फ और सिर्फ मेरा थ्री एक्स बचा है बेटा। अब ये माइनस साइन इसलिए माइनस, अब यहाँ का ये टू वाई जेड बच रहा है हमारा, टू वाई जेड, खत्म हो गया। अब देखा जाए तो वैसे फैक्टर्स क्या क्या पता है आपको, ये सिक्स यानी टू और थ्री एक एक फैक्टर हो गए, वाई एक फैक्टर है, जेड एक फैक्टर है, और ये पूरा का पूरा भी एक फैक्टर है मेरा, समझा। I hope आपका आंसर मैच किया था, नहीं किया था तो एक बार पॉज करके इसको भी सॉल्व कर लीजिए आप लोग फट से। अब देखिए गाइस, ऐसा बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ दो जो रहेंगे अपने टर्म्स उसमें से फैक्टर्स निकालना पड़े, दो से ज़्यादा भी टर्म्स हो सकते हैं जिसमें से फैक्टर्स निकालना पड़े। तो मतलब क्या, तो ये वाला देख लीजिए आप लोग एग्जाम्पल अभी, six x square minus fifteen x plus twenty one x cube, ठीक है सर। अब देखिए सिक्स एक्स स्क्वायर को क्या लिखा है बेटा मैंने, two into three into x into x, ठीक है। फिफ्टीन एक्स को क्या लिखा है मैंने, three into five into x. Twenty one x cube को क्या लिखा है बेटा ने, three into seven x cube मतलब x into x into x, ठीक है सर। अब आपको कॉमन निकालना है जो तीनों में कॉमन हो। देखो टू तो तीनों में कॉमन नहीं है, बट देखिए ये थ्री तीनों में कॉमन है सर। देखो ये एक एक्स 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 तीनों में कॉमन है, और कुछ बच रहा है क्या, नहीं सर। तो क्या कॉमन निकला सर हमारा, थ्री एक्स कॉमन निकला। अब यहाँ बच गया है ये टू एक्स, ये माइनस साइन थी इसलिए माइनस बचा क्या सिर्फ यहाँ पे फाइव, यहाँ पे प्लस थी इसलिए plus seven x square, seven x square, खत्म, समझा। अब फैक्टर क्या हो गया, एक थ्री फैक्टर है, एक एक्स फैक्टर है, और ये पूरा का पूरा एक फैक्टर है। कुछ बच्चों को लगेगा सर देखो ना ये और ये में से कॉमन निकल रहा है, नहीं अपने को नहीं निकालना बेटा उसमें से कॉमन, पूरे में से निकल रहा है वहां से तो निकालो, नहीं निकल रहा है मत निकालो। तो this is what my final answer would be, समझा। तो इसको एक बार पॉज कीजिए और सॉल्व कर लीजिए, फिर आपको एक और एग्जाम्पल देता हूँ मैं।
चलिए एक और आप लोग खुद से ट्राई कीजिए। Four x square minus six x cube plus twelve x raise to four. इसमें से बेटा एक बार आप लोग कॉमन निकालने की कोशिश कीजिए पॉज करके। चलिए देखिए, अब देखो अब कैसा है ना, अगर आप लोगों को वो बच्चों ऐसे फैक्टर्स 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 नहीं लिखना है, थोड़ा डायरेक्टली करना है कि आपको दिख रहा है सर देखो ये तीनों में से तो सिर्फ और सिर्फ टू कॉमन निकल रहा है, तो वैसा कर सकते हो। अब ये x square x cube x raise to four में से एक्स स्क्वायर कॉमन निकल रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बचेगा, टू बचेगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा सर माइनस थ्री एक्स बचेगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर बच जाएगा, आ जाएगा। कई बच्चे तो उड़ गए होंगे, तोते उड़ गए होंगे सर समझा ही नहीं कैसे हुआ। कोई बात नहीं, धीरे धीरे मैच्योरिटी आएगी तो अपन वैसा करेंगे। अभी अपन लोग अपने बेबी मेथड से करते हैं। देखो two into two into x into x minus two into three into x x x two into two into three x into x into x into x. अब कॉमन निकालना शुरू किया, देखो सर ये टू तो सब में से कॉमन निकल गया, ये एक एक्स भी सब में से कॉमन निकल गया और एक और एक्स सब में से कॉमन निकल गया, तो बचा क्या टू एक्स स्क्वायर बचा, ब्रैकेट में two minus three x plus six x square. तो अपने फैक्टर्स क्या हो गए, टू एक्स स्क्वायर बोलो या एक्स इंटू एक्स हो गया, और ये एक और फैक्टर हो गया, समझा। एक तो आप लोग ये कर लीजिए, I think this was which number, this was sixth number. एक आपको एक सिंपल वाला दे रहा हूं मैं, two x square plus eight x cube, seventh वाला ये भी मेरे लिए एक बार आपको पॉज करके कर लीजिएगा इस प्लीज। चलिए आंसर देखिए बेटा इसका। अब देखो ये क्या हो जाएगा, two x into x plus two into two into two x into x into x, ठीक है। अब देखिए यहाँ से टू कॉमन निकल रहा है, एक्स भी कॉमन निकल रहा है, ये एक्स भी कॉमन निकल रहा है, तो बेसिकली टू एक्स स्क्वायर पूरा कॉमन निकल गया, तो सब कुछ कॉमन निकल गया। अब क्या बेटा, मतलब सिर्फ वन बचा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंटू वन तो मैं कभी भी लिख सकता हूँ ना वैसा वाला, तो सिर्फ वन बचा है, तो ये प्लस यहाँ पे टू इंटू टू फोर और ये एक एक्स मतलब प्लस फोर एक्स बचा है, तो ये टू फैक्टर हो गया, एक्स स्क्वायर या एक्स इंटू एक्स मेरा फैक्टर हो गया, और ये वन प्लस फोर एक्स मेरा फैक्टर हो गया, समझा। तो गाइस इसको भी कीजिए पॉज और इसको फट से कर लीजिए सॉल्व बेटा। अब गाइस देखें, मैं आपको बता रहा हूँ आपको एनसीईआरटी का क्या क्या आप अब आप लोग खुद से कर सकते हैं, जो आपको करना है ना, इन शॉर्ट होमवर्क जो है।
अब आप लोग गाइस ये एग्जाम्पल नंबर वन कर सकते हैं, ये दोनों में से फैक्टर्स निकालना, मतलब कॉमन फैक्टर्स। आप लोग को यहाँ पे उसने आंसर दिया है, आपको छापना नहीं है। वही चीज़ अगर तीन नंबर्स वाला भी अपन लोग देख चुके हैं, ये वाला भी आप लोग कर सकते हैं प्रॉपरली, ठीक है। अब गाइस थोड़ा सा बचा है अपना रीग्रुपिंग वगैरह। अब आप लोग question number one, find the common factors. इसमें सिंपल से क्या कॉमन फैक्टर्स है वो दिखाना है, ठीक है। तो देखिए जैसे एग्जांपल आता है आपको ट्वेल्व और थर्टी सिक्स एक्स वाला जो दिया हुआ है हमें, ठीक है, ये कि sir twelve and thirty six x में क्या कॉमन है। तो मैं ट्वेल्व का क्या लिखूंगा, two into two into three, और सर थर्टी सिक्स एक्स का क्या लिखूंगा, two into two into three into three into x. देखा जाए तो सर टू कॉमन है, टू कॉमन है, थ्री कॉमन है, मतलब ट्वेल्व पूरा पूरा कॉमन है। तो इसके कॉमन फैक्टर क्या बन जाएगा, अच्छा ट्वेल्व एक्स था सॉरी, और ये थर्टी सिक्स था, तो सॉरी इसमें ना थोड़ा उल्टा लिख दिया था, हाँ थ्री इंटू थ्री। तो बेटा यहाँ से क्या कॉमन निकल जाएगा, ट्वेल्व, मतलब कॉमन फैक्टर क्या हो गया ट्वेल्व। वैसे देखिए ये, ये और ये केस में निकालना है, सिर्फ कॉमन फैक्टर निकालना है आपको, वो निकाल सकते हैं आप लोग। फिर गाइस ये इनको फैक्टराइज करना, ये सब कर सकते हो, ठीक है। एक मैं आप लोगों को यहाँ पे भी ये फोर्थ वाला सब पार्ट करके दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए ये क्या है, minus sixteen z plus twenty z cube, minus sixteen z plus twenty z cube. देखिए माइनस सिक्सटीन का जाएगा two into two into two into two into z plus twenty z cube है अगर, मतलब हो जाएगा two into two into five और तीन बार जेड आ जाएगा। अब मैंने बेटा सॉरी हाँ यस, अब मैंने कॉमन निकालना शुरू किया, देखिए ये टू, ये टू और ये जेड, तो मेरा आंसर कितना जाएगा, यहाँ से मेरा फोर जेड कॉमन निकला, ब्रैकेट में क्या बचा, माइनस बचा है और ये फोर बचा है मेरा, तो माइनस फोर प्लस ये फाइव और ये जेड स्क्वायर, तो प्लस फाइव जेड स्क्वायर, तो ये मेरा फैक्टर हो जाएगा। समझा है क्या हुआ है? तो गाइस ऐसा आप लोगों को example one, example two, question number one, question number two करना है। नेक्स्ट इसमें आप लोगों को मैं रीग्रुपिंग वाली चीज़ सिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो गाइस अब अपन लोग मिलते हैं कब, नेक्स्ट सेशन में। उसके पहले प्लीज़ आप लोग क्वेश्चन वन, क्वेश्चन टू और वो एग्जाम्पल सॉल्व कर लीजिएगा। कोई क्वेश्चन में क्वेरी तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए बाय गाइस।